Namaskar dosto, मैं विक्रम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल VK math पर। तो आज का जो वीडियो है दोस्तों SSC MTS की मैथमेटिक्स के लिए घातांक एवं करणी indices And surds का पार्ट फर्स्ट है, जिसमें हम इसका बेसिक कॉन्सेप्ट समझने वाले हैं। इससे पहले के वीडियो में दोस्तों हमने क्यूब एंड क्यूब रूट के बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बताया है, क्वेश्चन भी वहां पर हमने सोल्व किए हैं। तो अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो उसकी प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर क्लिक करके वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले समझते हैं घातांक के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात करें घातांक की, जिसे कहते हैं indices. तो यहाँ पर घातांक क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कोई संख्या, कोई पूर्णांक संख्या है जिसको कितनी बार गुणा किया जाता है, जितने पद उसके गुणा में आते हैं वहीं उसकी घात होती है। जैसे यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए ए कोई शून्योत्तर पूर्णांक है, ए को हम m बार गुणा कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, ए की घात m होगी। किस प्रकार से देखिए, जैसे यहाँ पर मान लीजिए ए को हमने गुणा कराया, इस प्रकार से ए का गुणा चल रहा है और इसको हमने m बार गुणा किया, तो यहाँ पर ए की घात क्या होगी, m होगी। यहाँ पर कोई भी संख्या आ सकती है, जैसे एक ही जगह मान लीजिए छह कोई संख्या है, ठीक है, इसे तीन बार आपस में गुणा कराया जाता है, तो यहाँ पर छह की घात कितनी होगी, तीन होगी। दोस्तों इसे पढ़ा जाएगा ए की घात m, जहां पर देखिए ए क्या है, ए तो है आधार और m क्या है, m है घातांक, ठीक है। इस प्रकार से हम इसे पढ़ते हैं। तो ये है दोस्तों घातांक के बारे में कि घातांक क्या होती है। पर किसी पूर्णांक संख्या को जितनी बार परस्पर गुणा किया जाता है वही उसकी घात होती है, ठीक है। अब इसके बाद में आता है दोस्तों करणी, जिसे Surds कहते हैं। तो करणी दोस्तों क्या होता है कि वे राशियां जिनका सटीक मान नहीं निकाला जा सकता करणी कहलाती है। यानी कि ऐसी राशियां हमें दी जाती है जिनका एग्जैक्ट वैल्यू हम ज्ञात नहीं कर सकते, तो वह क्या होगी, वह करणी होगी। इसे दोस्तों किस प्रकार से व्यक्त करते हैं, जैसे मान लीजिए ए कोई एक परिमेय संख्या है, ठीक है, और m एक धन पूर्णांक हमें दिया जाता है, तो a को यदि इस रूप में लिखा जाता है a की घात एक बटे m, ठीक है, तो ये स्क्वायर रूट भी हो सकता है, क्यूब रूट भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो a की घात एक बटे m है, इसको m घात की करणी कहा जाता है, यानी कि इसकी करणी घात क्या है, m है, ठीक। और यहाँ पर हम इसे इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, जैसे a की घात एक बटे m है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं इस प्रकार से रूट लगा के यहाँ पर घात m लगाएंगे, इसके अंदर a लिखेंगे, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये दोस्तों a का m वा मूल होगा, ठीक है। तो यह है दोस्तों करणी। अब यहाँ पर इसके कुछ रूल है जो हमारे क्वेश्चन में काम में आने वाले हैं जब हम क्वेश्चन सोल्व करते हैं। जैसा कि दोस्तों हमने क्यूब एंड क्यूब रूट में किया था, पर घातांक के नियम भी हमने काम में लिए थे, तो इसके भी दोस्तों घातांक और करणी के कुछ नियम हैं जिन्हें हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों घातांक और करणी के नियम में सबसे पहले हम घातांक के नियम समझते हैं। तो घातांक के देखिए नियम किस प्रकार से हैं। सबसे पहले यहाँ पर पहला नियम है दोस्तों, जैसे किसी भी संख्या की घात हमें शून्य दी जाती है, जैसे मान लीजिए ए कोई संख्या है, इसकी घात शून्य है, तो इसका मान हमेशा क्या आएगा, एक आएगा, शून्य कभी नहीं आएगा। कोई भी संख्या हो, किसी भी संख्या की घात अगर शून्य हमें दी जाती है तो उसका मान एक के बराबर होता है। यहाँ पर देखिए दूसरा नियम क्या है कि जब दो आधार समान हमें दिए जाते हैं, जैसे यहाँ पर ए दिया गया, इसके गुणा में ए फिर से दिया गया है। अब यहाँ पर इनकी घातें कुछ भी हो सकती है, इसकी घात मान लीजिए m है, इसकी घात n है, आगे भी हमें ए पद दिया जाए जिसकी घात ओ हो, कुछ भी हो, ठीक है। तो यहाँ पर हर स्थिति में क्या होगा, जब आधार समान होंगे तो घातें हमेशा जुड़ेगी, यानी कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए की घात m प्लस एन हो जाएगा। आगे भी कोई घात आती है तो इसमें जुड़ जाएगी जब आधार समान होंगे, ठीक है। तो इसका दोस्तों दूसरा नियम यह है। तीसरा नियम इसका हम समझें तो यहाँ पर दोस्तों हमने क्या किया है, जैसे गुणा में अगर आधार समान दिए जाते हैं तो घातें हमेशा जुड़ती है, लेकिन जब यही आधार भाग में दिए जाते हैं यानी कि डिवाइड में दे दिए जाते हैं तो ऊपर वाली संख्या में से नीचे वाली संख्या की जो घात है वो घट जाती है। किस प्रकार से, जैसे यहाँ पर मान लीजिए ए की घात m है, इसके बटे में लिखा जाए ए की घात n, तो जब यहाँ पर दोस्तों इसका हम गुणा कराएंगे ऊपर ले जाके, या मान लीजिए इस पद को हम ऊपर ले जाते हैं तो ए की घात m तो है जैसा रहेगा और यहाँ पर आधार समान है, घात n है, तो ये n घात m में से घट जाएगी। इसका एक एग्जाम्पल यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए तीन की घात पांच है और बटे में इसके तीन की घात दो है, तो इसका देखिए क्या मान आएगा, तीन की घात पांच में से तीन की घात दो घट जाएगी, ठीक है। तो पांच में से दो घटाएंगे कितना होगा, तीन, तो तीन की घात तीन हमारा आंसर आएगा। इस प्रकार से हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो ये नियम भी दोस्तों क्वेश्चन सोल्व करने में काम में आने वाला है। अब चलिए अगला नियम इसका समझते हैं। अगले नियम में देखिए यहाँ पर क्या है कि जब ब्रैकेट में कोई संख्या हमें दी जाती है, ठीक है, और ब्रैकेट के बाहर कोई घात है, अंदर भी कोई घात है, तो वहां पर क्या होगा, जैसे यहाँ पर मान लीजिए ए कोई संख्या है, ठीक है, इसकी घात हमें दी गई अंदर m, ठीक है, और ब्रैकेट के बाहर दिया गया n। तो जब हम इसे सोल्व करेंगे तो वहां पर क्या होगा कि a की घात m गुणा n होगी, या हम कहें m n, ठीक है, यानी कि घातों का आपस में गुणा होगा। इसके लिए भी एक एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं। जैसे यहाँ पर a की घात दो है, ब्रैकेट के बाहर घात तीन दी गई, तो a का मान कितना आएगा, दोनों घातों का हम गुणा कराएंगे तो तीन का गुणा दो से कितना हो जाएगा, छह, तो ए की घात कितनी हो जाएगी, छह। इस प्रकार से हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे। अब यहाँ पर देखिए इसका अगला नियम क्या है, जैसे कभी-कभी क्या होता है कि कोई पदों की घात हमें माइनस में दे दी जाती है और उन्हें हमें प्लस में बदलना होता है, तो हम क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए ए की घात हमें माइनस एन दिया गया, तो इसका मान हम किस प्रकार से घात को प्लस में करके लिख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों इसे हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, एक के बटे में एक की घात n, तो घात क्या होगी, प्लस हो जाएगी। और जब दोस्तों फिर से हम इसे नोमिनेटर में लेके जाएंगे एक की घात n को, तो यहाँ पर क्या होगा, फिर से ये घात माइनस में हो जाएगी। इस प्रकार से घातों को प्लस या माइनस में हम कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों चलिए अगला नियम हम समझते हैं। अगले नियम में क्या है कि जब आधार अलग अलग हो लेकिन घातें समान हो तो क्या होगा। जैसे यहाँ पर देखिए ए की घात m हमें दिया गया, बराबर में b की घात m हमें दिया गया, ठीक है, तो दोनों की घातें समान हैं, आधार दोनों के अलग अलग हैं, तो यहाँ पर भी दोस्तों इस स्थिति में क्या होगा कि यहाँ पर भी a बराबर होगा b के, यानी कि आधार बराबर होंगे जब घातें बराबर होगी, ठीक है।
या हम कह सकते हैं कि m जो घात है वो जीरो के बराबर हो सकती है, क्योंकि जब जीरो इनका मान होगा तो दोनों का मान एक एक आएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये नियम है। अब आगे चलिए इसका अगला नियम हम देखते हैं। तो अगले नियम में क्या है कि जब आधार हमें समान दिए जाते हैं, जैसे बी आधार है बराबर में भी बी आधार है, लेकिन इनकी घातें हैं जो अलग अलग है। इसकी घात मान लीजिए एक्स है, इसकी घात वाई है। तो यहाँ पर जब आधार समान हो और दोनों आधार एक दूसरे के बराबर हैं तो घातें अलग अलग हो तो घातें भी आपस में क्या होगी, बराबर होगी। ये नियम भी हमारे काम में आने वाला है। हाँ, हमें ये भी ध्यान में रखना है कि जब आधार समान हो तो घातें बराबर होती है, जब घातें बराबर हो तो आधार समान होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों हम इसका अगला नियम समझते हैं। तो अगले नियम में क्या है, जैसे यहाँ पर मान लीजिए दो आधार हमें गुणा में दिए गए हैं जिनकी घात है जो एक है ब्रैकेट के बाहर, जैसे यहाँ पर हमें दिया गया है ए गुणा बी जिसकी घात ब्रैकेट के बाहर हमें एम दी गई। ठीक है, तो यहाँ पर हम इसे जब ओपन करेंगे ब्रैकेट को, इसे सोल्व करेंगे तो इस प्रकार से हम लिखेंगे जो ये m घात है ये दोनों के लिए है, कि ए के लिए भी घात m होगी और बी के लिए भी घात m होगी। ठीक है, इस प्रकार से हम इसे लिख सकते हैं। तो ये है दोस्तों इसके गुणा के लिए। अब यहाँ पर दोस्तों इसका जो डिवाइड के लिए है वो कुछ इस प्रकार से नियम है। जैसे यहाँ पर हमें दिया जाता है ब्रैकेट में ए बटे बी, यानी कि दोनों जो आधार है वो डिवाइड में है और ब्रैकेट के बाहर इनकी घात m हमें दी गई है, तो इसे हम किस प्रकार से लिख सकते हैं। यहाँ पर देखिए घात है m जो दोनों के लिए ए और बी के लिए, तो इसे हम लिखेंगे ए की घात m बटे बी की घात m। ठीक है, इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। तो ये नियम है दोस्तों घातांक के नियम जो हमें ध्यान में रखने। ये नियम दोस्तों क्वेश्चन सोल्व करने में काम में आने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम यहाँ पर करनी के नियम भी समझ लेते हैं। दोस्तों देखिए करनी के नियम में क्या है, जैसे हमें दिया जाता है यहाँ पर ए की घात एक बटे एन। ठीक है, तो इसे किस प्रकार से लिखते हैं, इसे दोस्तों ए को हम रूट में लिखेंगे और जो भी घात इसके बटे में है उसे हम बाहर लिख देंगे। ठीक है, पर दोस्तों जितनी भी घात आएगी उस घात के अकॉर्डिंग यहाँ पर इसका मान ज्ञात किया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए अगला नियम क्या है, जब हमें इस प्रकार से दिया जाता है ए की घात पी बटे क्यू हमें दे दी जाती है, तो यहाँ पर दोस्तों देखिए क्या होता है, यहाँ पर हम इसे इस प्रकार से लिख सकते हैं, ए की घात पी जो है इसे हम ब्रैकेट में लिख सकते हैं और बाहर ब्रैकेट के एक बटे क्यू घात हम कर सकते हैं। फिर से इसे हम सोल्व करेंगे, यही आने वाला है। ठीक है, अगला इसका देखिए नियम क्या है, जब यहाँ पर दोस्तों हमें इस प्रकार से दिया जाता है कि इसके रूट में या कोई भी रूट में कोई भी मान हो, यहाँ पर क्यूब रूट में एन का कोई भी मान आ सकता है। ठीक है, और ए यहाँ पर हमें दिया गया और बाहर घात यही हमें दी जाती है, जो घात यहाँ पर रूट के बाहर है वहीं ब्रैकेट के बाहर है, तो इसका मान हमेशा यही आएगा जो रूट के अंदर है। ठीक है, यानी कि यही वाली संख्या आने वाली है, क्योंकि जब हम इसे सोल्व करेंगे तो इसके साथ गुणा में घात एक बटे के एन हो जाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार से ये भी इसका नियम है। अब यहाँ पर देखिए क्या होता है कि कभी-कभी क्वेश्चन में हमें आधार है जो रूट में दे दिए जाते हैं और बाहर कोई घात दी जाती है। इस प्रकार से जैसे देखिए ए और बी यहाँ पर हमें दिया गया, बाहर रूट दिया गया, यहाँ पर कोई घात एन दी गई, तो इसे हम किस प्रकार से लिख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों रूट एन यहाँ पर हम करें, जैसे ए यहाँ पर आया और गुणा में यही घात यहाँ पर बी पर लगेगी, यानी कि ये जो घात बाहर आती है ये दोनों मान के लिए होती है। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए अगला नियम क्या है, यहाँ पर कोई आधार हमें दिया जाता है जिस पर दो अलग अलग रूट लगे हों, जैसे किस प्रकार से, जैसे ए यहाँ पर कोई संख्या है, यहाँ पर रूट एन हमें दिया जाता है, यहाँ पर मान लीजिए रूट की घात एम हमें दे दी जाती है। तो इसका मान दोस्तों ऐसे ज्ञात किया जाता है कि दोनों घातों को आपस में गुणा करा दिया जाता है। जैसे इस प्रकार से एम एन साथ में लिख के यहाँ पर रूट में ए को रख दिया जाता है। यहाँ पर देखिए अगला नियम क्या है, जैसे ए बटे बी हमें दिया गया और यहाँ पर दोस्तों रूट के बाहर एन घात दी गई, तो इसका मतलब भी क्या है कि ये ए के लिए भी होगा, ठीक है, और ये बी के लिए भी होगा। तो ये है दोस्तों करनी के नियम। अब यहाँ पर एक नियम ये भी है कि यहाँ पर मान लीजिए आपको इस प्रकार से रूट में ए दिया जाता है, यहाँ पर एन घात है और ब्रैकेट के बाहर यहाँ पर एम घात है, तो इसे हम किस प्रकार से लिख सकते हैं, यहाँ पर रूट एन और ए के हम घात लिख सकते हैं एम, ठीक है। तो यह है दोस्तों करनी के कुछ नियम, घातांक और करनी के नियम इसमें हमने समझे, इसका बेसिक हमने समझा है। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आगे आने वाले वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मैं मिलता हूँ आपसे इसी की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।